अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बनाएंगे कोकनी स्टाइल में झींगे आलू की recipe, जो माशाल्लाह बहुत ही खाने में लाजवाब लगने वाली ये recipe है। इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको भी बहुत पसंद आएंगी ये वाली recipe. चलिए फिर बिस्मिल्लाह करके हम स्टार्ट कर लेते हैं recipe. सबसे पहले मिक्सर के जार में एक बड़ी साइज़ की टमाटर डाल दी हूँ मैंने। आठ से दस हम इसमें लहसुन की कलियाँ डाल देंगे। छोटा टुकड़ा हम इसमें डाल देंगे अदरक का। लहसुन की कलियाँ के हिसाब से अदरक की क्वांटिटी थोड़ी कम रखना है हमें। यहाँ पे देखिए एक चम्मच भर के हम इसमें डाल देंगे नारियल का बुरादा और ये सब एक साथ पीस के ले लेंगे अभी हम। तो माशाल्लाह देखिए मैंने एकदम इसका फाइन पेस्ट इसका बना के ले ली हूँ। इसी तरह से हमें इसे पीस के ले लेना है। पानी का मैंने इसमें बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करी हूँ। यहाँ पे देखिए मैंने 50 ग्राम मैंने सूखे झींगे का इस्तेमाल करी हूँ। ये आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। अगर ना मिले तो आप इसे ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। अभी हम इसे तीन से चार पानी में अच्छे से धो के ले लेंगे। धोने के बाद में फिर हम इसे कढ़ाई में डाल देंगे। अच्छे से मैंने पहले इसे साफ़ करने के बाद मैं इसे दो से तीन पानी में अच्छे से धो के ले ली हूँ। अभी हम इसे फास्ट गैस पे इसे इसका पूरा पानी सुखा के ले लेंगे। अच्छे से जब हम इसका पानी जब सुखा लेंगे फिर इसमें हमें डाल देना है एक चम्मच भर के तेल डाल देंगे। पानी सूखने के बाद में ही तेल इसमें डालना है हमें और अच्छे से भी हम इसे भी भून के ले लेंगे। जब तक ये क्रिस्पी हो नहीं जाते तब तक हम इसी तरह से इसे भून के ले लेना है। चम्मच जो है हमें बिल्कुल भी नहीं रुकाना है। तो देखिए अच्छे से भी ये इस तरह से देखिए भून के हो चुके हैं। देखिए इतना हमें इसे भून के ले लेना है। जब तक ये क्रिस्पी हो नहीं जाते तब तक हम मैंने इसे इसी तरह से भून के ले ली हूँ। अभी सब हम ये निकाल के ले लेंगे। फिर इसी कढ़ाई में डाल देंगे दो बड़े चम्मच इसमें तेल। तेल की क्वांटिटी आप आपके हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। वन टीस्पून इसमें डाल देंगे हम ज़ीरा। अभी हम इसमें डाल देंगे तीन छोटी साइज़ की मैंने प्याज ले ली थी। इस तरह से लंबी लंबी कटिंग करके मैंने इसमें डाल दी हूँ। थोड़े प्याज का इस्तेमाल हम इसमें ज़्यादा करेंगे। अभी हम इसे गोल्डन कलर आने तक इसे फ्राई करके ले लेंगे। इस recipe में थोड़ा प्याज का इस्तेमाल ज़्यादा किया जाता है तो थोड़ा प्याज का इस्तेमाल हम इसमें हम ज़्यादा करेंगे। अगर बड़ी साइज़ की प्याज है तो दो ही इस्तेमाल कीजिएगा। तो देखिए माशाल्लाह इस तरह का कलर आने तक हम इसे फ्राई करके ले लेना है। यहाँ पे देखिए मैंने दो छोटी साइज़ की आलू ले ली थी। इस साइज़ में मैंने इसे कट करके ले ली हूँ। आपको जिस साइज़ में इसे कट करना है उस साइज़ में भी आप इसे कट करके ले सकते हैं। अच्छे से भी हम इसे फ्राई कर लेंगे तेल में। एक से दो मिनट के लिए इसी तरह से हमें आलू को इसमें फ्राई करके ले लेना है। इससे माशाल्लाह बहुत खाने में टेस्ट बढ़ जाता है आलू का।
फिर यहाँ पे देखिए जब हम इसे फ्राई कर लेंगे तब यहाँ पे मैंने अक्खी मिर्ची को बीच में से थोड़ा सा कट लगा के इसमें डाल देना है। दो ही हरी मिर्च का मैंने इस्तेमाल करी हूँ और ये भी हम इसे तेल में भून के ले लेंगे। इससे मिर्ची में भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है जब हम इस तरह से इसे तेल में फ्राई करके ले लेते हैं। तो जब हम इसे भी फ्राई कर लेंगे तब हमें इसमें जो पहले स्टार्ट में मसाला पीस के लिए थे वो मसाला इस टाइम पे हमें डाल देना है और इसे भी मसाले को भून के ले लेंगे हम। अच्छे से भी हम इसे एक से दो मिनट के लिए इसी तरह से फ्राई करके ले लेना है। इसी तरह से बनाइए, माशाल्लाह बहुत ही टेस्टी लगने वाली ये recipe है। आप इसे बार बार बनाओगे और खाने में कुछ अलग ही टेस्ट हो जाता है। इसमें जो हमने नारियल का बुरादा डाले ना, तो इससे जो है ना इसमें ग्रेवी जो बनेगी ना एकदम गाढ़ी सी बनती है। फिर इसमें अभी डाल देना है हमें लाल मिर्च पाउडर डेढ़ चम्मच भर के। ये तीखी नहीं करके मैं इतनी इस्तेमाल कर रही हूँ, आप तीखी के हिसाब से लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल कीजिएगा। दो चम्मच भर के हम इसमें डाल देंगे धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून इसमें डाल देंगे हम हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून इसमें डाल देंगे हम गरम मसाला पाउडर। और ये सब मसालों को भी हम अच्छे से भून के ले लेना है। बहुत ही आसानी से बनने वाली ये recipe है, इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको भी बहुत पसंद आएंगी ये recipe. aloo से तो माशाल्लाह बहुत ही टेस्ट इसमें बढ़ जाता है। इसी तरह से बनाइए। अच्छे से मसाले को हमें दो से तीन मिनट के लिए इसी तरह से भून के ले लेना है। स्लो गैस पे भुनना है, एकदम फास्ट गैस पे नहीं भुनेंगे ताकि मसाला बिल्कुल भी जले नहीं। अभी हम इसमें पानी डाल देंगे। मैंने पानी जो है आधा गिलास इसमें पानी डाल दी हूँ क्योंकि aloo को हमें पहले गला के लेना है। एटी परसेंट जो है हमें aloo को पका के ले लेना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद में इसे ढक्कन हमें लगा के ले लेंगे। ढक्कन जो है पूरा पैक नहीं करेंगे, थोड़ा सा ढक्कन खोल के इसे भी हम पकने के लिए छोड़ देंगे। एटी परसेंट हम aloo को पका के ले लेंगे। तो देखिए माशाल्लाह मैंने इसे एटी परसेंट जो है aloo को पका के ले ली। एकदम से पूरे aloo को हमें पकाना नहीं है क्योंकि हमें अभी झींगे भी जो है ना इसमें ही गला के ले लेना है। झींगे को ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, aloo को थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए मैंने पहले इसे aloo को थोड़े पका के ले ली हूँ। इसके बाद में हम इसमें झींगे ऐड करके ले लेंगे। तो देखिए अभी इस टाइम पे हमें झींगे डाल देना है जो हमने पहले स्टार्ट में भून के लिए थे। ये सब मिक्स करके ले लेंगे। इन्हें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तीन से चार मिनट में ये अच्छे से पक जाते हैं। ये सब मिक्स करके ले लेंगे। झींगे में भी अभी हम इसके साथ में aloo को पका के ले लेंगे। जो ट्वेंटी परसेंट जो बचा है तो इसी साथ में aloo पक जाएंगे। पानी डाल देंगे इसमें। पानी जो है मैंने इसमें आधे गिलास से थोड़ा ऊपर मैंने इसमें पानी डाल दी हूँ। थोड़ा मुझे इसमें ग्रेवी चाहिए थी इसलिए मैंने थोड़ा पानी इसमें इस्तेमाल करी हूँ। अगर आप ज़्यादा ही सूखा खाना पसंद करते हो तो थोड़ा पानी का इस्तेमाल कम कीजिएगा। मुझे थोड़ा सा लुतपता सा बनाना था तो इसलिए मैंने इसमें पानी ऐड करके ले ली हूँ। इसे भी ढक्कन लगा के इसे पका के ले लेना है। इसे मैं तीन से चार मिनट के लिए स्लो गैस पे इसे पकने के लिए छोड़ दूँगी।
तो देखिए माशाल्लाह मैंने इसे तीन से चार मिनट के लिए इसे पका के ले ली हूँ। तो बन चुकी है कोकनी स्टाइल में झींगे aloo की ये recipe. देखिए कितनी टेस्टी लग रही है, सोचिए खाने में कितनी लाजवाब होगी। इसी तरह से बना के देखिएगा, आपको भी बहुत पसंद आएंगी ये वाली recipe. आप इसे चावल के साथ में, खिचड़ी के साथ में, जवारी बाजरे की रोटी रोटी के साथ में या सादे रोटी के साथ में भी आप खा लोगे ना तो माशाल्लाह बहुत ही टेस्ट बढ़िया आता है। जिसके साथ में भी खाओगे अच्छी लगेगी। थोड़ा सा इस पर हरा धनिया डाल देंगे, आधा चम्मच हम इसमें हमें नमक डाल देंगे। नमक जो है आप आपके टेस्ट के हिसाब से डाल दीजिएगा। ये सब मिक्स कर लेंगे। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे भी दुआ में याद रखिएगा। मिलती हूँ अगले वीडियो में अगले recipe के साथ में। अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखना और ये ज़रूर ट्राई करना, आपको भी बहुत पसंद आएंगी ये वाली recipe.